कुछ बताइए सर मतलब जो एलिगेशन लगाए गए हैं वो क्या सही हैं क्या गलत हैं? सर कुछ एलिगेशंस लगाए गए हैं आपके ऊपर कि डिस्क्लोज नहीं किए गए हैं प्रॉपर तरीके से उसके अंदर छिपा के अ, मतलब नामांकन फिलअप किया गया था उसमें कुछ खुल के बताइए सर।
वो सब वो झूठ है उसमें जो मतलब हमने नामांकन पर है और ठीक पर है और उसमें हम आर्गू करेंगे।
नहीं काफ़ी मतलब जो अ, दूसरी प्रतिद्वंदी है अ, दिनेश जांगरा एडवोकेट हैं उन्होंने भी मतलब बताया था कि काफ़ी जो है इसके अंदर हेर फेर करके नामांकन रद्द उसके अंदर भरा गया था।
भाई हर हर एक आदमी को मतलब राइट है कोर्ट में पिटीशन दायर करने का। उसने पिटीशन दायर की थी है उसने जो एलिगेशन लगाए हैं वो गलत लगाए हैं झूठे लगाए हैं क्योंकि जो आदमी इतनी बड़ी वोट से हार जाता है तो कोर्ट में आके एलिगेशन लगाता है हम उसकी रिप्लाई दे रहे हैं। रिप्लाई देंगे उसके बाद जज बहस सुनेगा then I will see the matter.
नहीं इसके अंदर कहा गया था कि जब तक अ, मतलब क्लियर नहीं होता है तब तक इनका जो कार्यभार है इनको ना सौंपा जाए अ, सुरेश वर्मा जी को। इसके बारे में क्या आप, आपका कुछ बताइए।
उसने जो पिटीशन डाली है उसमें हर एक पिटीशन में एप्लीकेशन होती है भी इसके इंटरम स्टे किया जाए पर इसमें जो है हम रिप्लाई देंगे रिप्लाई के बाद बहस होगी उसके बाद जज साहब ऑर्डर सुनाएँगे देन मतलब ये ये मैटर है जो आगे चलेगा।
तो काफ़ी तारीख दे दी गई थी तीन चार तारीख जो है अभी तक गई थी इसमें।
इसमें कोई इसमें कोई तरीक नहीं दी गई इसमें एक मार्च की डेट डाली थी जज साहब ने पहले इन्होंने एप्लीकेशन दी थी जिसकी कल डेट डाली थी और कल जज साहब ने कहा था अभी आप वकील अरेंज करो तो आज इन्होंने वकील अरेंज किया है उसके बाद हम जो कोर्ट का प्रोसीजर है उसके मुताबिक हम कार्रवाई करेंगे।
तो क्या जजमेंट निकली है अभी तक क्या अ, जज साहब ने बताया कुछ बताइए।
अभी जज साहब ने कुछ नहीं बताया भाई जज साहब ने उसका नोटिस ही दिया है।
देखिए एक नॉर्मल केस नहीं है इसके अंदर जो है मेन पार्षद की सीट ये जीते हैं और जनता मेन इनके अंदर एलिगेशन लगाए गए थे कि जो चुनाव का नामांकन होता है उसके अंदर डिस्क्लोज नहीं किए पूरी तरह से। काफ़ी चीज़ें जो है इसके अंदर दबा दी गई हैं। पार्टी को भी जो है पब्लिक नोटिस करना पड़ता है अपनी वेबसाइट पे डालना पड़ता है उसके अंदर काफ़ी चीज़ें जो है क्लियर नहीं हुई।
आप ये बात बता रहे हैं ये बहुत मतलब अहमियत मसला है इसके अलावा और भी बहुत अहमियत मसले हैं। आज ये एक रेट नहीं लगी चार पिटीशंस और भी इस कोर्ट में लगी हैं। मैंने आपको बोल दिया जो प्रोसीजर चल रहा है कोर्ट का प्रोसीजर होता है कोर्ट के प्रोसीजर के मुताबिक हम काम कर रहे हैं। हम सही जीते हैं इतनी वोटों से जीते हैं सबसे ज़्यादा इस करके ये बुखलाहट में है। जो आदमी हारा होता वो गलत एलिगेशन लगाता है हमेशा उसकी ड्यूटी है एलिगेशन लगाए हम उसको डिफेंड करेंगे हम उसका रिप्लाई देंगे रिप्लाई के बाद बहस करेंगे जज फैसला करेगा। जब फैसला आए तो उसके बाद मुझको बताना भी ये फैसला आया है आपका आया है।
नहीं आप भी एक वकील है एलिगेशन कहाँ तक सही है कहाँ तक गलत है कुछ आपको आपने भी देखा होगा सर।
सारे एलिगेशन बिल्कुल टोटली फॉल्स है फ्रिवलियस है ठीक है अगेंस्ट लॉ एंड फैक्ट्स है। इस करके जो सारे एलिगेशन झूठे लगाए हैं उसका हम रिप्लाई देंगे और बहस करेंगे।
अभी हम मौजूद हैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन में यहाँ पर और सुरेश वर्मा जी जो हैं वार्ड नंबर दो से पार्षद, उनके ऊपर एक यहाँ पर हेयरिंग थी आज उनकी सतारह तारीख को। तो इस मामले में हमारे साथ यहाँ पर अंदर क्या बातचीत हुई है और किस तरीके की जजमेंट्स नहीं है और आगे क्या फ़ैसला अभी किया जाएगा उसके बारे में हमारे साथ यहाँ पर एडवोकेट दिनेश कुमार जांगरा जी हैं, उनसे हम बातचीत करने की कोशिश करेंगे एक बार। नमस्कार सर। सर, क्या जजमेंट्स हुई हैं अंदर, क्या रहा कोर्ट के अंदर, कुछ बताएं इसके बारे में।
हाँ नमस्कार अमित जी। सर, आज जो हेयरिंग लगी हुई थी वो इलेक्शन पिटीशन पे थी हेयरिंग, और जो सुरेश वर्मा जी के अगेंस्ट क्रिमिनल केस चल रहा है उसकी भी हेयरिंग थी। क्रिमिनल केस में वो अपीयर हुए विद द एडवोकेट, परंतु he has denied to appear with the advocate in election petition. Rather the Suresh Verma has sought the time कि मुझे टाइम दिया जाए, मुझे वकील करना है, ठीक है। और उस केस में उनका कोई वकील नहीं अपीयर हुआ। देन आई हैव रिक्वेस्टेड कि इन्होंने पहले भी टाइम लिया था वकील करने के लिए, इसलिए मेरे को आज कम से कम जो मेरी इंटरिम रिलीफ है उस पर सुन लिया जाए, ठीक है।
ठीक है जी।
कोर्ट ने मेरे को एट लेंथ सुना है। I have described all the grounds कि ये ये ग्राउंड्स हैं जिस पे कि इनका एज ए म्यूनिसिपल काउंसलर काम करना नहीं बनता, ठीक है। यदि आप कहो तो मैं ग्राउंड्स बता देता हूँ कि भी क्या है क्या नहीं है।
मतलब जो सुरेश वर्मा जी की तरफ से वकील थे, जो उनकी तरफ से कहना है कि जो भी एलिगेशंस लगाए गए हैं वो फॉल्स हैं, बिल्कुल फॉल्स हैं, किसी तरह की उनका मतलब कोई तथ्य नहीं है, सब कुछ मतलब गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। तो इस बारे में कुछ बताएं, क्या मतलब उनकी रियलिटी है और किस तरीके से वो पेश कर रहे हैं।
सर, हमारे टोटल लीगल ग्राउंड्स हैं। मोर ओवर यदि झूठे थे या एलिगेशन है वो सिर्फ, तो आज जब कोर्ट ने मौका दिया तो उन्होंने बताया क्यों नहीं कोर्ट को कि ये झूठे हैं, ये गलत लिखा हुआ है पिटीशन में? आज बताना था, आज उनके पास मौका था। कोर्ट ने जो है ना नंबर ऑफ टाइम्स उनसे पूछा, ठीक है, in spite of that they have not answered के भी वो झूठे हैं या कुछ है, किसी भी तरह से कोई रिप्लाई नहीं दिया।
तो अभी जज साहब की तरफ से क्या आगे की तारीख दी गई है, कुछ इसके बारे में खुल के बताएं सर।
जो डेट है वो मोस्ट प्रोबेबली एट फोर जो है ना हमें पता चल जाएगी। उन्होंने एट लेंथ सुन लिया है और जो इंटरिम रिलीफ पर उन्होंने अपना ऑर्डर रिजर्व किया है, अभी ऑर्डर उन्होंने बताया नहीं है, तो मोस्ट प्रोबेबल चार बजे तक हमें पता चल जाएगा date as well as order कि वो क्या ऑर्डर करते हैं, जो हमारी प्रेयर थी।
तो आपको कुछ लगता है कि जजमेंट जो है आ, आ, बिल्कुल सही तरीके से होंगी और इसमें कोई पक्षपात नहीं किया जाएगा?
नहीं, ये तो हमेशा है। हम तो जो जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन है, always we believe upon the judicial administration, और आई होप सो कि जो भी ग्राउंड मैंने लिए हैं वो फेवर में ही आएगा हमारे।
बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, thank you.
तो यहाँ पर देखिए, जिस तरीके से दिनेश कुमार जांगरा जी ने भी बताया कि कुछ मुद्दे जो हैं यहाँ पर उनकी तरफ से अ, मतलब सही तरीके से रखे गए हैं, पर जो अ, सुरेश कुमार मर- वर्मा जी की तरफ से एडवोकेट हैं, उन्होंने किस तरह से खारिज किया है कि कोई भी जो है मुद्दे अंदर रखे गए हैं, किसी भी तरह के एलिगेशन लगाए गए हैं, वो बिल्कुल फॉल्स है। बट यहाँ पर जो है रियलिटी कुछ और कहती है, कोर्ट रूम के अंदर क्या कुछ होता है वो सब वकील ही जानते हैं। और अभी इन्होंने बताया कि चार बजे तक जो है इसके बारे में अ, थोड़ा बताया जाएगा डिस्क्राइब करके, क्योंकि अभी जो है ये बहुत संगीन मामला है और संगीन मामलों को एकदम से डिसीज़न लेना बहुत, जिसको हम कह सकते हैं कि अ, अ, मुमकिन नहीं है। तो मैं अमित कमल इस समय अपने सहयोगी सनोज के साथ।
नहीं, ये तो हमेशा है, हम तो जो जुडिशियल एडमिनिस्ट्रेशन है, always we believe upon the judicial administration और I hope so कि जो भी ग्राउंड मैंने लिए हैं वो फेवर में ही आएगा हमारे।
नमस्कार। बहुत बहुत धन्यवाद। तो यहाँ पर देखिए, जिस तरीके से दिनेश कुमार जांगरा जी ने भी बताया कि कुछ मुद्दे जो हैं यहाँ पर उनकी तरफ से अ, मतलब सही तरीके से रखे गए हैं, पर जो अ, सुरेश कुमार मर- वर्मा जी की तरफ से एडवोकेट हैं, उन्होंने किस तरह से खारिज किया है कि कोई भी जो है मुद्दे अंदर रखे गए हैं, किसी भी तरह के एलिगेशन लगाए गए हैं, वो बिल्कुल फॉल्स है। बट यहाँ पर जो है रियलिटी कुछ और कहती है, कोर्ट रूम के अंदर क्या कुछ होता है वो सब वकील ही जानते हैं। तो मैं अमित कमल इस समय अपने सहयोगी सनोज के साथ। नमस्कार।